इसलिए कहा जाता है किसी को जाने बिना उस पर अपनी राय मत बनाईए कभी मत बनाईए हमेशा याद रखेंगा किसी को जाने बिना उनकी कहानी जाने बिना उन पर अपनी राय मत बनाईए हर चमकती चीज सोना नहीं होती यह दोनों तरफ आ है चलो हर चमकती चीज़ सोना का मतलब हुआ किसी पर जल्दी से भरोसा नहीं करना लेकिन दूसरी तरफ यही है कि आप दूर से किसी चीज़ को देख कर या एक दो हरकत से आप किसी पर अपनी राय ना बना ले कि यह ऐसा है वैसा है बहुत अच्छी कहानी मैं आपको सुनाती हूँ एक बार एक माता पिता अपने पुत्र के साथ ट्रेन से जा रहे थे तो सामने वाली सीट पर एक पती-पत्नी बैठे थे और बेटा यानि अच्छा बड़ा है 19-20 साल का लड़का है तो हर थोड़ी देर में वो बार-बार कह रहा है कि देखो कितना सुन्दर पेड गया है फिर कभी वो कुछा है तो देखो ये कितना सुन्दर बादल है हर थोड़ी देर में वो छोटी ऐसी-ऐसी चीजे को बता रहा है जो सब हम रोजाना देखते हैं जो रोज देखते हैं, तो जो सामने वो जोडा बैठा था, पती-पती, उनको बड़ा अटपटा लग रहा है कि क्या इतना बड़ा लड़का हर, कैसे हरके जैसे कोई छोटा सा बच्चा पहली बार पेड़ देख रहा है, पहली बार बादल देख लिए, बच्चे जैसे कोई तो किया है मैं इसे तो आ रहे हैं मतलब बुले मेरा बेटा बच्पन से अंधा था आज उसको आखें मिली इसी उसको हर एक चीज इतनी अच्छी लग रही है क्योंकि वह पहली बार देख रहा है इस दुनिया को इन रंगों को अब माल लीजे उस जोडे ने प्रश्न कर लिया तो उनको पता चल गया नहीं पता चलता तो गर जाकर क्या कह रहे होते हैं क्या पागल बेटा था क्या रहे होते हैं कि नहीं तो किसी को जाने बिना उनकी कहानी जाने बिना उन पर अपनी राए मत बनाई उनकी क्या कहानी है आपको क्या पता